भगवान श्री कृष्ण के द्वारा बोले गए अनमोल वचन आज भी लोगों के जीवन में लागू होते हैं। महाभारत को पंचम वेग कहा जाता है। अगर महाभारत में भगवान श्री कृष्ण के द्वारा बोले गए उक्तियों को अपने जीवन में आत्म साथ कर लिया जाए तो जीवन सार्थक हो जाता है। आज यहां हम जानेंगे भगवान श्री कृष्ण के ऐसे ही पंद्रह अनमोल वच्णों को तर्म का फल व्यक्ति को उसी तरह धूंड लेता है। अनमोल श्रीर का हिस्सा है। सुख दुख का एहसास करना आत्मा का नहीं श्रीर का काम है। से जुड़े रिष्टों से कोई नाता नहीं रह जाता है मेरे भी कई जन्म हो चुके हैं तुम्हारे भी कई जन्म हो चुके हैं ना तो मेरा आखिरी जन्म है आरना ये तुम्हारा आखिरी जन्म है वर्तमान परिस्थिती में जो तुम्हारा कर्तव्य है वही तुम्हारा धर धर्म व्यक्तिगत होता है। मैं किसी के भाग्य का निर्मान नहीं करता ना ही किसी के कर्मफल में दखल देता हूं। व्यक्ति या जीव का कर्म ही उसके भाग्य का निर्माता होता है। प्रोध इंसान का सबसे बड़ा शत्रू होता है, प्रोध आने पर इंसान की सोचने समझने की शक्ति खत्म हो जाती है उस व्यक्ति के पतन में ज्यादा समय नहीं लगता, व्यक्ति कर्म करने से कभी छुटकारा नहीं पा सकता है, इसलिए तुम्हें हामेशा कर्म करते रहना जाहिए क्यूंकि कर्म के बिना तुम्हारे शरीर का निर्वाह भी नहीं हो सकता है। परिवर्तन ही संसार में स्थाए है, इसलिए परिवर्तन से नहीं घबराना चाहिए। मन को नीथ्रम में रखना किसी घुडे के नवजाच शिशु को नियंत्रल में रखने जितना कठिन होता है.